हेलो साथियों, आज हम क्वेश्चन नंबर 11 स्टार्ट करते हैं। एक्सरसाइज 7.2 क्वेश्चन गिवन है x अपॉन रूट में x square plus x plus four, इसका हमें क्या करना है, इंटीग्रेट करना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे डी एक्स होता है इंटीग्रेशन में। सबसे पहले हम लोग करते हैं एक्स प्लस फोर को टी पुट कर देते हैं। ओके, तो यहाँ से हमारा d x is equals to d t आएगा और अगर हम x की वैल्यू फाइंड करेंगे तो t माइनस फोर आएगा। ओके, तो यहाँ पे इंटीग्रेशन में चलते हैं हम लोग। X की वैल्यू क्या है, t माइनस फोर अपॉन में क्या हो जाएगा, रूट टी, इसको t पुट किया है और डी एक्स की जगह क्या हो गया, डी टी। अब इसको इंटीग्रेट कर दोनों को सेपरेट कर दीजिए। अगर सेपरेट करेंगे तो t upon root t minus four upon root t d t, यहाँ पे टी को लिख सकते हैं आप root t into root t upon में रूट टी माइनस फोर बाहर ले लेते हैं और क्या करेंगे, टी को लिख सकते हैं minus one upon two d t और यहाँ भी क्या रहेगा, डी टी। तो टी से टी कैंसिल हो गया, इसको आप लिख सकते हो टी की power one by two d t minus four t की power minus one upon two d t. अब इसमें हम लोग फार्मूला लगाएंगे, इंटीग्रेशन ऑफ एक्स की पावर एन डी एक्स का जो फार्मूला होता है क्या होता है, एक्स की power n plus one upon n plus one plus c, ये आपका फार्मूला हो गया, वो अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे एन की वैल्यू क्या है, वन बाई टू, तो जब इंटीग्रेट करोगे तो टी की power one by two plus one upon one by two plus one minus four, यहाँ पे भी क्या होगा, टी की power minus one upon two plus one minus one upon two plus one और प्लस क्या रहेगा, सी कांस्टेंट नंबर है आपका। ओके, ये हो जाएगा टी की पावर थ्री बाई टू, यहाँ भी क्या होगा, three by two minus four t की पावर यहाँ पे क्या रह जाएगा, one upon two upon one upon two plus c. अब टू ऊपर जाएगी वैल्यू तो टी की power three by two upon three minus four, two ऊपर जाएगा इंटू टू इंटू टी की power one by two plus c. अब हम लोग टी की वैल्यू पुट करते हैं, टी की वैल्यू पुट करते हैं तो टू बाई थ्री, टी की वैल्यू हमने क्या ली थी, एक्स प्लस फोर, इसकी power three by two minus four two जा एट, यहाँ पे एक्स प्लस फोर की पावर कितनी हो जाएगी, one upon two plus c. तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। Okay, thank you class.